Hello everyone, welcome to this video and my name is Aman Trivedi. और हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSC CPO 2023 का Tier-2 का जो पेपर था उसमें जो क्लोज टेस्ट और Fill in the blanks के जो क्वेश्चंस थे इनके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। <coughs> So my name is Aman Trivedi और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हमारी कुछ प्लेलिस्ट हैं, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। जैसे मैथ्स का क्रैश कोर्स अवेलेबल है, इंग्लिश ग्रामर का क्रैश कोर्स अवेलेबल है, पूरा <clears throat> जीके का पूरा क्रैश कोर्स अवेलेबल है, Job Descriptions वगैरह अवेलेबल हैं। करंट अफेयर्स आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो ये बुक अवेलेबल है। वर्ल्ड पावर मेड इजी की सीरीज पूरी कंप्लीट हो गई है हमारे यूट्यूब चैनल पे, तो वो आप देख सकते हैं। मंथली करंट अफेयर्स हैं और इसके अलावा कंप्यूटर की किताब भी अवेलेबल है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा RBE Revolution By Education का टेलीग्राम चैनल है, अगर आपने इसे ज्वाइन नहीं अभी तक किया तो वो भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो थाउजेंड्स ऑफ फ्री टेस्ट हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं, आप उसे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे मॉक टेस्ट की अवेलेबल हैं, आपकी ये मॉक टेस्ट की पेड मॉक टेस्ट अवेलेबल हैं, आप इन्हें भी परचेज कर सकते हैं। R B E learning dot com website पे आपको जाना पड़ेगा इसके लिए। ऑफिसर्स बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके थ्रू आप मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग, जीएस चारों ही सब्जेक्ट्स के बारे में पूरी तैयारी हो जाती है आपकी। इसके अलावा जीएस का अलग से कोर्स अवेलेबल है और आपका सिर्फ इंग्लिश का कोर्स अवेलेबल है, रीजनिंग का कोर्स अवेलेबल है और मैथ्स स्पेशल का कोर्स आपका अवेलेबल है। ठीक है, तो हम बात करने वाले थे इन सारे क्वेश्चंस की। चलिए शुरू करते हैं आज के अपने टॉपिक की, जो कि हमारा है cpo 2023 के Tier-2 के क्लोज टेस्ट और Fill in the blanks के क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन आपके सामने रखा हुआ है, इसमें आपको ये क्लोज टेस्ट का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन था, काफी काफी बढ़िया क्लोज टेस्ट आपके पूछे गए हैं, तो उनकी हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। कह रहा the door behind them was dash, ठीक है, the door behind them was dash, यानी उनके पीछे जो दरवाजा था वो क्या था। अब ऑप्शन में हमारे पास अवेलेबल है सील्ड था, वैकेंट था, अजार था या अनबोल्टेड था। देखो वैकेंट जो होता है, वैकेंट का तात्पर्य होता है जैसे वैकेंसी, आप लोग SSC cgl की वैकेंसी को चेक करते हो कि कितनी वैकेंसी है। जैसे अभी आरआरबी एएलपी की वैकेंसी आई है, ठीक है, असिस्टेंट लोको पायलट। तो असिस्टेंट लोको पायलट की जो वैकेंसी है वो क्या है, आप उसको ट्रैक करते हो कितनी वैकेंसी आई। तो वैकेंसी जो शब्द है वो किससे बना है, वैकेंसी क्या है, वैकेंसी जो शब्द है वो वैकेंट से बना है, कितनी पोजीशंस वैकेंट है। वैकेंट का मतलब होता है खाली, ठीक है, तो वैकेंट का मतलब हो गया खाली, ठीक है। अब दरवाजा क्या खाली होगा, क्या दरवाजा खाली होगा? दरवाजा खाली नहीं होता है, मतलब दरवाजा खाली कैसे होगा ना, the door was vacant, door was vacant नहीं हो सकता, चेयर वाज वैकेंट हो सकता है, द पोजीशन वाज वैकेंट हो सकता है, ठीक है। तो वैकेंट तो ऐसे हटा दो। बोल्टेड और अनबोल्टेड, बोल्ट मतलब जानते हो कसना, अनबोल्टेड मतलब खुला हुआ, कुछ दरवाजा आपने खोल रखा है, बोल्ट से नहीं कसा हुआ है, ठीक।
सील्ड है मतलब उस दरवाजे को सील कर रखा था पुलिस ने, सील कर देना मतलब बंद कर देना। और अजार, अजार का मतलब होता है दरवाजा स्लाइटली ओपन हो, ठीक है। अजार मतलब होता है ऑफ डोर स्लाइटली ओपन, ठीक। अब ऑप्शन देखते हैं, उससे ऑप्शन करें, आगे का पैराग्राफ पढ़ेंगे और उससे ये आइडिया लगाएंगे कि दरवाजा खुला था या बंद था। कह रहा है the door behind them was dash, there was no escape, a strange light, strange light was dash from a corner. क्या there was no escape, ठीक है, there was no escape, A strange light was dashed from a corner, one that did not dash the room but made darkness visible. Dash alien voice was heard which sounded like jargon. Dash to the hapless friends. They went down, dash their knees, sobbing, pleading for their lives, but the sound dash sounds discontinued. Slowly a form seemed to dash right <clears throat> before their eyes, which dashed their blood and chilled their dash. It was formless mass with no face. ठीक है, इसको देख के ये लगता है कि ये कहानी है कोई जिसमें शायद कोई भूत है, ठीक है, या फिर कुछ मतलब इस तरीके की घटना प्रतीत होती है। इसको देखने से हमें ये आइडिया लगता है कि ये कहानी है जिसमें शायद कोई भूत वगैरह है, भूत वगैरह की कहानी, ऐसा समझ में आता है इसको पढ़ने से। तो अब हमारे पास दो ऑप्शन थे, जैसा मैंने कहा, आपको ये पता करना है कि इसमें से दरवाजा सील्ड ज्यादा सही होगा या फिर आपका अजार सही होगा, क्योंकि मैंने अजार बताया, अजार का मतलब सिर्फ और सिर्फ यही है कि भाई दरवाजा ओपन है, दरवाजा खुला हुआ होता है तो उसके लिए अजार आता है, ठीक है। तो दरवाजा यदि ओपन होता है तो उसके लिए जो टर्म यूज होता है वो होता है अजार। यहां कह रहा है देयर वाज नो एस्केप, यानी अगर कोई एस्केप नहीं था तो दरवाजा कैसा होगा? अगर कोई एस्केप नहीं था तो दरवाजा होगा सील्ड, क्योंकि दरवाजे से कोई एस्केप नहीं था, यानी कि अगर खुला होता तो कुछ एस्केप होता। एस्केप मतलब आप वहां से निकल सकते थे, बच सकते थे, करेक्ट। तो एस्केप नहीं था, इसका मतलब दरवाजा सील्ड था, तो इसलिए अजार नहीं होगा। अजार मतलब दरवाजा खुला हुआ होना, दरवाजा नहीं खुला था, क्योंकि अगले ही वाक्य में वो कह रहा है देयर वाज नो एस्केप, यानी कि दरवाजा कैसा था, दरवाजा सील्ड था, ठीक है। So there the door behind them was sealed. एक दो बातें जो ध्यान रखनी है आपको, क्लोज, देखो क्लोज टेस्ट के जब आप वीडियो देखा करो तो आप हमेशा ये ध्यान दिया करो, ये मत ध्यान दो कि इस क्वेश्चन का जवाब क्या है, वो आवश्यक ही नहीं है। इस क्वेश्चन का जवाब क्या है वो आवश्यक ही नहीं है कभी भी। आवश्यक ये है कि आप ये देखें, आवश्यक हमेशा ये होता है कि आप ये देखें कि उस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे किया जा रहा है, what is the technique which is being used in solving that question. ठीक है, अब भाई इसका मैंने सील्ड जवाब दे दिया, इसमें क्या कौन सी रॉकेट साइंस हो गई, कोई नहीं। बट ये आवश्यक है कि आपने ये देखा कि इस फिल इन द ब्लैंक को भरने के लिए हमने अगला सेंटेंस पढ़ा, यानी कि यहां से आप एक बात ये इन्फर कर सकते हो, इन्फ्रेंस कर सकते हो कि आप जो मीनिंग समझोगे, आप जो फिल इन द ब्लैंक भरोगे क्लोज टेस्ट का, वो आप आगे के पैराग्राफ से भी आइडिया ले सकते हो। ठीक है, तो जब समझ ना आए तो पूरा पैराग्राफ पढ़ लो, उससे बेटर आइडिया लग जाता है। ठीक है, तो आंसर हमारा आ गया सील्ड, क्योंकि दोनों ही ऑप्शन थे बंद और खुले के। तो बंद हुआ क्यों? क्योंकि आगे लिखा था देयर वाज नो एस्केप। अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है, कह रहा है a strange light was dash from a corner, यानी कि एक कॉर्नर से एक लाइट आ रही थी। One that did not dash the room ऐसी बट मेड डार्कनेस विजिबल। तो इसको पढ़ने से इतना समझ आ रहा है, ये कहना चाह रहा है कि एक स्ट्रेंज लाइट वहां से आ रही थी, इतनी नहीं कि वो कमरे को बिल्कुल रोशन कर दे, बट इतनी एटलीस्ट कि जिसने डार्कनेस को विजिबल कर रखा था, कि एटलीस्ट अंधेरा नहीं था उस कमरे में, इतना हो रहा था। ठीक, तो कमेंस, कमेंस मतलब होता है कुछ शुरू होना, जैसे exam will commence at 6 PM, the class will commence at 6 PM, the celebration will commence at 6 PM या 7 पीएम, जितना भी टाइम। तो कमेंस मतलब होता है कुछ शुरुआत होना, कुछ स्टार्ट होना। प्रीसीडिंग मतलब होता है इसके पहले कुछ होता है, प्रीसीड करना। और रिक्लाइनिंग क्या होता है? रिक्लाइनर होते हैं, जैसे रिक्लाइनर आता है, रिक्लाइनर जानते हो क्या होता है? अगर फ्रेंड्स देखा होगा तो फ्रेंड्स में एक आपने पर्टिकुलर सोफा देखा होगा जिसमें वो ऐसे खुल जाता है और आप लेट जाते हो, तो या मूवी देखने जाते हो तो हॉल में भी रिक्लाइनर वाली सीट्स होती हैं पीछे की तरफ, जो एकदम तिरछी हो जाती हैं, आप लेट के मूवी देखते हो, उसे रिक्लाइनर कहते हैं। तो रिक्लाइनिंग हो जाती है मतलब तिरछी हो जाना, सीधी हो जाना, ठीक, रिक्लाइन मतलब तिरछा होना, रिक्लाइन करना, ठीक है, जो इस तरीके का हो जाए उसे रिक्लाइनिंग कहते हैं। तो रोशनी आ रही थी कहां से? कॉर्नर से। तो रोशनी के लिए आता है एमिनेटिंग, एमिनेटिंग, एमिनेटिंग मतलब फैलने के लिए आएगा। तो a strange light was emanating from a corner, emanate light वगैरह के कहीं से निकलने के लिए एमिनेट ही आता है, वहां से पूरे प्रकाश कमरे में फैल रहा था। तो सही जो वर्ड आएगा वो एमिनेटिंग ही आएगा यहां पर, कि a strange light was emanating from a corner, one that did not dash the room but made darkness visible. इतना नहीं कि वो एकदम कमरे को रोशन कर दे, लेकिन एटलीस्ट इतना कि उसने रूम को में अंधेरे को गायब कर रखा था। ठीक, अब अगला सवाल है One that did not dash the room. अब देखो अभी हमने थर्ड के ऑप्शंस नहीं देखे हैं, but still we have an idea that कि इतनी रोशनी थी जिसने कमरे को पूरी तरीके से रोशन नहीं कर रखा था, बट मेड डार्कनेस विजिबल। तो अब आपको इस सवाल का जवाब, at least now you have guessed the solution, now you can see the options and guess the correct word here. हाँ जी, सो अब यहां पर मैंने आपको बताया कि एक ऐसा शब्द आएगा जो ये कहना चाह रहा है कि कमरे में रोशनी की बात करें। ऑप्शंस हमारे पास हैं एक्सटिंग्विश। एक्सटिंग्विश होता है extinguish the fire, extinguish, extinguish होता है extinguish the fire, extinguish the fire मतलब होता है आग बुझाना। तो एक्सटिंग्विश का यूज जो है वो आग बुझाने के लिए ही प्रयोग होता है, ठीक है, एक्सटिंग्विश द फायर। इल्यूमिनेट मतलब होता है प्रकाशित करना, प्रकाशित एज इन पब्लिश वाले सेंस में ही नहीं, प्रकाश के सेंस में आता है, टू शाइन के सेंस में आता है। इग्नाइट होता है, देखो बाइक को या कार को जब आप स्टार्ट करते हो तो क्या करते हो, इग्निशन ऑन करते हो। क्या करते हो, इग्निशन ऑन करते हो, इग्नाइट करना, इग्निशन ऑन करना कहते हैं उसे। तो इग्नाइट या फिर किंडल दोनों का ही अर्थ होता है टू स्टार्ट बर्निंग, ठीक है। लेकिन किंडल जैसे कुछ स्टार्ट करना, किंडल, अब एक तो ये हो गया, या फिर रिकिंडल द फ्रेंडशिप मतलब पुनः पुनः दोस्ती को और अच्छे से ग्रो करना, या I kindled her interest, I kindled her interest in English, I kindled her interest in English, इसका तात्पर्य हो जाता है मैंने उसका इंग्लिश में इंटरेस्ट ग्रो किया। तो किंडल का एक अर्थ टू स्टार्ट बर्निंग भी होता है, किसी चीज को जलाना भी होता है, दूसरा अर्थ किसी का इंटरेस्ट ग्रो करना भी होता है, ठीक। अब प्रकाश की बात हो रही है, strange light was emanating from a corner, एक कॉर्नर से एक स्ट्रेंज लाइट एमिनेट हो रही थी, निकल रही थी। One that did not dash the room, ऐसा नहीं जिसने रूम को पूरी तरीके से प्रकाशित कर दिया हो, लेकिन that made darkness visible, at least अंधेरा खत्म कर रही थी। तो आंसर हो जाएगा इल्यूमिनेट करना जो है सही शब्द यहां पर है।
ठीक, क्वेश्चन नंबर फोर में कहता है dash alien voice was heard. ठीक है, ऑप्शन है एनी, एनी एलियन वॉइस नहीं होना चाहिए, द एलियन वॉइस, भाई अगर एलियन वॉइस है तो इसका मतलब है कि सम स्ट्रेंज वॉइस है, इनडेफिनिट है, कुछ डेफिनिट वॉइस नहीं है। अगर डेफिनिट मतलब होता है जो जाना पहचाना है, आप जिसे जानते हो, अगर आप उसे जानते हो तो फिर वो एलियन वॉइस कैसे रहेगी, तो एलियन वॉइस का सेंस ही नहीं बनता है। ऑप्शन है एन या फिर ए। तो एलियन मतलब होता है आपका, एलियन में आपके जो साउंड आ रहा है वो कैसा साउंड आ रहा है, वाउल साउंड आ रहा है। कैसा साउंड आ रहा है, वाउल साउंड आ रहा है। कैसा साउंड आ रहा है, वाउल साउंड आ रहा है। यदि वाउल साउंड आ रहा है तो एन आ जाएगा, ए नहीं आएगा। An alien voice was heard, तो an alien voice was heard which sounded like jargon. Jargon की तरह में, जार्गन मतलब होता है कुछ जैसे it's a, it's a business jargon, मतलब बिजनेस लैंग्वेज है। तो जार्गन मतलब हो जाता है किसी एक एरिया में यूज की जाने वाली पर्टिकुलर शब्द या पर्टिकुलर लैंग्वेज, लैंग्वेज नहीं बट पर्टिकुलर शब्द हो जाते हैं। जैसे इट्स अ बिजनेस जार्गन, मतलब ये जो टर्म है ये बिजनेस जार्गन में ही यूज होता है। ठीक है, तो, अ, उसे कहते हैं आपका जार्गन। ठीक, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका, अ, एन, आपका यहाँ पे प्रयोग हो जाएगा कि an alien voice was heard which sounded like jargon dash to the hapless friends. ठीक है, अच्छा, sound like jargon dash to the hapless friends. Hapless मतलब हो गया जो होपलेस भी हैं और हेल्पलेस भी हैं। हैपलेस हो गया जो बहुत परेशान है, हैपलेस मतलब हो जाता है जो बहुत परेशान है, मतलब हो जाता है होपलेस प्लस हेल्पलेस, उसे कहते हैं हैपलेस। ठीक है, तो टू द हैपलेस फ्रेंड्स। ठीक है, इनडेलिबल, इनकरेजिबल, इनकॉम्प्रिहेंसिबल और इनविंसिबल। इनविंसिबल का तात्पर्य होता है अजेय। ठीक है, ही इज इनविंसिबल मतलब जिसे हराया नहीं जा सकता। इनडेलिबल, डेलिबल मतलब होता है मिटाना, तो इनडेलिबल जिसे मिटाया नहीं जा सकता, can not be effaced. Incorrigible, corrigible मतलब करेक्ट, इन मतलब नॉट, इनकरेजिबल मतलब which can not be corrected, which can not be corrected, उसे कहते हैं इनकरेजिबल। इन मतलब नॉट, कॉम्प्रिहेंस करना, कॉम्प्रिहेंड करना मतलब समझना, इनकॉम्प्रिहेंसिबल मतलब हो जाता है which can not be understood.
तो अब बताइए यहाँ पे क्या आएगा। इनडेलिबल का मतलब मैंने बताया जो मिटाया नहीं जा सकता, which can not be effaced, ठीक है। इनडेलिबल मतलब हो जाता है which can not be effaced, जिसे मिटाया नहीं जा सकता है उसे कहते हैं इनडेलिबल। मतलब जो परमानेंट हो गया, जिसे मिटाया नहीं जा सकता, दैट इज कॉल्ड आपका इनडेलिबल, ठीक है। तो अब यहां पर बताइए मुझे, इनडेलिबल मैंने बता दिया, परमानेंट, ठीक है। अब वॉइस के सेंस में क्या शब्द सही, सही, सही है? द वॉइस वाज इनडेलिबल, मिटाई नहीं जा सकती थी, नहीं। वॉइस वाज इनविंसिबल, वॉइस कैसे इनविंसिबल हो जाएगी? द साउंड वाज इनकरेजिबल, इनकरेजिबल मतलब करेक्ट नहीं किया जा सकता, मतलब नहीं है। इनकॉम्प्रिहेंसिबल सही है, क्यों? क्योंकि वो समझ में नहीं आया उनके। So incomprehensible to the hapless friend, उनको समझ नहीं आ रहा था, उन्हें इनकॉम्प्रिहेंसिबल साउंड कर रहा था, उन्हें समझ में नहीं आया, they could not understand what the sound was saying because it was also alien, ठीक। कहता है आगे, they went down dash their knees sobbing, sobbing मतलब धीरे धीरे डरते हुए या हल्का हल्का रोते हुए, प्लीडिंग मतलब रिक्वेस्ट करते हुए, फॉर their life, अपने लाइफ की रिक्वेस्ट कर रहे थे। But the dash sounds continued, but वो जो साउंड थी, कैसी साउंड, एलियन वॉइस जो थी वो अभी भी चल रही, आ रही थी, ठीक है। अब अपनी नीज पे जाने के लिए go at your knees, go on your knees, go in your knees या गो बाय योर नीज। तो द मोस्ट हर्ड आपने सुना ही होगा, सबसे ज्यादा जो यूज होता है वो होता है गो ऑन योर नीज, ठीक है। तो गो ऑन योर नीज बिल्कुल सही है। They went on their knees sobbing pleading for their life, but the dash sounds continued. कैसा साउंड कंटिन्यू हुआ? Customary sound, regular sound, familiar sound या बिजार साउंड। तो टाइम्स ऑफ इंडिया में कॉर्नर आता था बिजार, ठीक है, बिजार न्यूज, न्यूज जैसे आज तक रेडियो पे एक तीन ताल आता है, तीन ताल पॉडकास्ट, उसमें वो लोग बिजार न्यूज की चर्चा करते हैं। तो बिजार न्यूज मतलब क्या होता है? बिजार मतलब होता है विचित्र, बिजार मतलब होता है विचित्र, ठीक है, विचित्र जो बहुत अजीब है, अजीबो गरीब है, ठीक है। सो, यहां पर आ जाएगा pleading for their life but the dash sounds continued. कैसा साउंड्स कंटिन्यू हुआ? यहां पर इन्होंने लिखा था एलियन साउंड। एलियन साउंड मतलब जिससे आप फेमिलियर नहीं हो, तो वो फेमिलियर साउंड कैसे कंटिन्यू हो सकती है? फेमिलियर नहीं हो तो रेगुलर साउंड भी कंटिन्यू नहीं हो सकती है, कस्टमरी भी नहीं हो सकती है। आंसर क्या हो जाएगा? बिजार साउंड कंटिन्यूड, मतलब बिजार मतलब विचित्र साउंड जो है वो कंटिन्यू हो रही थी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट कहता है।
ठीक है, अपनी लाइफ के लिए प्लीड कर रहे थे। बिजार साउंड कंटिन्यू हुई slowly. A form seemed to dash the right before their eyes which dash their blood and chilled their dash. It was a formless mass with no face. So it sounds like an horror story. Sounds like a horror story. अब क्या हुआ, धीरे धीरे एक फॉर्म, एक, एक मतलब फॉर्म, एक फॉर्म जो है वो सीम हुआ उनके सामने, उठते हुए उन्हें दिखा उनकी आंखों के सामने, जो कि कैसा था, जिसने उनके ब्लड को क्या कर दिया, एकदम चिल कर दिया, डर गए वो, उनकी आत्मा को झकझोर दिया, डर गए। क्या था, it was formless mass with no face, जिसका कोई फॉर्मलेस मास था, जिसका कोई फेस नहीं था। तो क्या हुआ उनके सामने, अज्यूम करना मतलब होता है I assume that he had no money. मैं अज्यूम करता हूं, आई अज्यूम, मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है, एजम्पशन, ठीक है, एजम्पशन के बेसिस पे आपने कुछ मान लिया, उसे कहते हैं अज्यूम करना। एक्सट्रैक्ट क्या होता है, आप लोग मोबाइल चलाते हो या फिर आप क्या बोलते हैं लैपटॉप चलाते हो, तो उसमें कई बार डॉट रार फाइल होती है, उसको क्या करते थे, एक्सट्रैक्ट करते थे हो। तो एक्सट्रैक्ट करते हो यानी किसी चीज को बाहर निकालना, एक्सट्रैक्ट करना बाहर निकालना। डेराइव, आप लोग डेराइव करते हो, फंक्शन डेराइव करते हो या इक्वेशन को डेरिवेशन करते हो, डेराइव करना कुछ प्रूव करना। इमर्ज करना मतलब फॉर्म जो है वो क्या हो रहा है, उनके सामने इमर्ज हुआ। इमर्ज मतलब होता है उठना, कुछ निकलना कहीं से, इट इमर्ज फ्रॉम दैट, किसी से कुछ निकलना, तो इमर्ज करना उसे कहेंगे। तो एक फॉर्म जो है वो इमर्ज हुआ उनकी आंखों के सामने, which spilled their blood, which flowed their world, which locked their blood या कर्डल्ड दियर ब्लड। हाँ, उनके जो फॉर्म था वो उसने क्या किया, अब बताओ। स्पिल मतलब फैल जाना, फ्लो मतलब बह जाना, लॉक कर देना, लॉक कर देना, कर्डल्ड कर देना। बताइए अब अगर आपके आंखों के सामने इस प्रकार की घटना हो तो आपका खून क्या होगा? अच्छा, यहां पे एक वो भी हो सकता था बॉइल्ड, ठीक है, विच बॉइल्ड दियर ब्लड। अगर बॉइल्ड दियर ब्लड कहते हैं तो उसका मतलब क्या होता? बॉइल्ड दियर ब्लड का मतलब हो जाता है कि एक तरीके से खून खौलना, ठीक है, खून खौलने का मतलब हो गया कि आपका खून खौल गया, मतलब बहुत गुस्सा आना, नहीं मेरा खून मत खौलाओ उसे कहते हैं, ठीक है। हाँ जी बताइए, curdled their blood, curdled their blood, spilled their blood, flowed their blood या लॉक्ड दियर ब्लड। देखो इडियमेटिक है यहां पर, इडियमेटिक है। ब्लड कर्डलिंग मतलब होता है to be extremely frightened, to be extremely frightened.
बहुत अधिक डर जाने के सेंस में आता है, ठीक है। ब्लड कर्लिंग मतलब हो जाता है आपका बहुत अधिक डर जाने के सेंस में आप इस्तेमाल होते हो, ब्लड कर्डलिंग, ठीक है, ध्यान रखना है। कर्डलिंग, कर्डलिंग मतलब बेसिकली जैसे दूध का दूध पानी का पानी, दूध और पानी अलग अलग करना, सॉलिड और लिक्विड अलग अलग करना, दैट इज कॉल्ड कर्डलिंग। तो मतलब आपके खून को बिल्कुल कर्डल कर दिया उन्होंने। तो आंसर स्पिल्ड नहीं होगा, फ्लोड नहीं होगा, लॉक्ड नहीं, कर्डल्ड होगा, ठीक है। So right before their eyes which curdled their blood and chilled their, अब चिल्ड क्या कर देगा, चिल्ड दियर हेड, स्किन या बोन्स या eyes, chilled their dash, it was formless mass with no face. Again जो ये जो सेंटेंस, ये जो दोनों ही वर्ड्स हैं, चाहे ब्लड कर्डलिंग हो या फिर आपका यहाँ पर चिल्ड दियर डैश हो, ये भी दोनों ही इडियमेटिक हैं। इडियमेटिक का तात्पर्य ये हो जाता है कि जो वर्ड इसके साथ आएगा वही सही होता है, ठीक है। अगेन चिल्ड दियर बोन्स होता है, चिल्ड दियर बोन्स, यही इडियमेटिकली करेक्ट है। Again it's also idiomatically correct होता है, ठीक है। इडियमेटिकली करेक्ट का तात्पर्य यही बोला जाता है, बोलचाल की भाषा में यही चलता है और यही सही है, ठीक है। तो अब अगेन पढ़ते हैं इसको। The door behind them was, कैसा था, अजार था या सील्ड था? सील्ड था। देयर वाज नो एस्केप, कोई वहां से कुछ आ नहीं सकता था। स्ट्रेंज लाइट उससे पास हो रही थी जो कि कमरे को पूरी तरीके से प्रकाशमय नहीं कर रही थी, इल्यूमिनेट नहीं कर रही थी, लेकिन अंधेरे को गायब कर रही थी। कैसी alien voice? An alien voice, क्योंकि स्ट्रेंज वॉइस है, इनडेफिनिट है तो एन आएगा, वॉवल साउंड है, जो कि जार्गन की तरह साउंड कर रही थी, इनकॉम्प्रिहेंसिबल थी, समझ में नहीं आ रहा था उन्हें। बट वो नीचे गए अपनी नीज पे, सॉबिंग, डरते हुए, फफकते हुए, प्लीड करते हुए अपनी लाइफ को। बट द साउंड, जो इनकॉम्प्रिहेंसिबल साउंड थी, जो स्ट्रेंज बिजार साउंड थी, वो कंटिन्यू हुई रही। धीरे धीरे एक फॉर्म उनके सामने उठती हुई दिखी, इमर्ज होते हुए दिखी, जिसने उनके ब्लड को कर्डल कर दिया और बोन्स को एकदम चिल कर दिया। It was formless mass with no face. तो ये सही जवाब होगा। It was a very good comprehension. क्यों? क्योंकि इसमें दस सवाल उन्होंने पूछे थे, दस में से एटलीस्ट सात आठ तक जो थे वो ठीक थे, जिनको आप आसानी से कवर कर सकते थे। बाकी कुछ दो, जैसे कि आपका ब्लड कर्डलिंग अलग था, बाकी तो चिल्ड द बोन्स बहुत कॉमन है, इसमें कुछ खास नहीं था, इन्हें आप कर सकते थे। इस प्रकार के कॉम्प्रिहेंशन को जब आप वीडियोस वगैरह में देखिए तो आवश्यक ये नहीं है कि आप ये समझें कि जवाब क्या है, आवश्यक ये है कि आप ये समझें कि इसको सॉल्व कैसे किया जाता है। ये आप जरूर से समझिए। इसके लिए आपको क्या करना आवश्यक है, वोकैबुलरी स्ट्रॉन्ग करना आवश्यक है, ठीक है, वोकैबुलरी पढ़ना आवश्यक है, साथ ही साथ रीडिंग करना आवश्यक है।
ठीक है, वोकैबुलरी पढ़िए, रीड जरूर करिए। अगर आप पढ़ते नहीं है, वोकैबुलरी आपकी स्ट्रांग नहीं है और अगर आप रीडिंग नहीं कर रहे हैं, दोनों में दिक्कत आएगी। क्योंकि होगा क्या, देखो यार, वोकैबुलरी ना तुम खूब पढ़ लोगे, वोकैबुलरी पढ़ने के लिए तुम्हारे पास ब्लैक बुक है या अन्य किताबें या हमारा कोर्स है, आप उससे पढ़ लोगे, लेकिन वहां पे आपको कैसे शब्द नहीं मिलेंगे, ब्लड कर्डलिंग नहीं मिलेगा, चिल्ड दियर बोन्स नहीं मिलेगा। ये सब कब मिलेगा? जब तुम रीडिंग करोगे। जब आप रीड करते हो तो आपको बहुत सारी चीज़ें दिखती हैं, नई तरीके चीज़ें चीज़ें दिखती हैं, जिससे आप लैंग्वेज से फेमिलियर होते हो और उसके बाद ही अपने अच्छे से अटेम्प्ट कर पाते हो। समझ में आया? ठीक है, तो रीडिंग जरूर करिए, चाहे वो न्यूज़पेपर की करिए, चाहे वो नॉवेल्स वगैरह की करिए, बट करिए, उसके बाद ही आप इस प्रकार से लैंग्वेज से फेमिलियर हो पाते हो। क्लोज टेस्ट, पैराजम्बल और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ये तीन चैप्टर्स को स्ट्रॉन्ग करने का जो तरीका है वो रीडिंग ही है, बाकी और कोई तरीका नहीं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला पैराग्राफ पर हम आते हैं, इसको अटेम्प्ट करते हैं, इसको पढ़ते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। Let's see the this paragraph, पढ़िए इसको। ऑलराइट, सो इसमें लिखा हुआ है, Days after Prime Minister Narendra Modi inaugurated the Ghaziabad priority dash of the Delhi Meerut Rapid Rail Transit System, the dash of high-rise societies in the National Capital Region called for dash direct dash to the public transport service points. अब एक बात, इसको पैराग्राफ को करते समय एक बात आपको समझ में आ रही है कि ये क्या है, ये न्यूज आर्टिकल है, करेक्ट। अब अगर ये न्यूज आर्टिकल है तो आपको ये समझना जरूरी है कि इस लैंग्वेज से फेमिलियर होने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। इस लैंग्वेज से फेमिलियर होने के लिए हमें रीड करना पड़ेगा। अगर आप अच्छे से रीडिंग नहीं करते हो, अगर आप पढ़ते नहीं हो, तो आप इस प्रकार के पैराग्राफ को नहीं लगा पाओगे। ठीक है, तो ये अत्यंत आवश्यक है हमारे लिए समझना कि हम रीडिंग अवश्य करें। यदि आप रीडिंग नहीं कर रहे हो, you will never understand these paragraphs clearly and you will have problem while solving them. अगर आप सिर्फ और सिर्फ वीडियोस पर डिपेंडेंट हो, अगर आप सिर्फ और सिर्फ previous year papers पर डिपेंडेंट हो, these will be your Achilles heel always. So it's always better that you read. ठीक है, I always emphasize over reading, keep reading. Do not uh, go for those uh, PDFs and those uh, Telegram groups and channels where they give you a PDF in which all the meanings are written. Don't go for that. खुद खुद थोड़ा बहुत खुद से करो, अखबार खोलो, पढ़ो, ये चक्कर में मत पढ़ो पीडीएफ वीडीएफ के यार। ठीक है, अखबार कलेक्ट करो, पढ़ो और उससे समझो, वो बेस्ट तरीका है, उससे ही आपकी लैंग्वेज डेवलपमेंट होगी। ठीक है, चलो ऑप्शन लिखता है सिस्टम, पीस, फ्रैगमेंट और section. So days after priority dash of the Delhi Meerut. अब उन्होंने क्या किया है, आर आर टी एस के किसको उन्होंने इनॉग्रेट किया है, आपको ये पता करना है। आप सारे ही ऑप्शंस को यहां पर फिल करके देख लीजिए, जो आपको सही लगे वही यहां पर आंसर हो जाएगा हमारा। So days after minister prime minister Narendra Modi inaugurated the Ghaziabad priority system of the Delhi Meerut railway system, rail transit, rapid rail transit system, नहीं, सिस्टम नहीं उन्होंने इनॉग्रेट किया है।
पीस, फ्रेगमेंट या सेक्शन। अब आरआरटीएस यानी कि Delhi Meerut rapid rail transit system जो है, पूरा यहाँ पे मेट्रो चलने जा रही है मेरठ से दिल्ली के लिए, तो वो जो पूरा सिस्टम है उसके पीस को इनॉग्रेट करेंगे। पीस तो यार किसी बड़ी चीज के एक छोटे से टुकड़े के लिए पीस होता है, तो वो नहीं होता है। ये फ्रेगमेंट बहुत छोटा हिस्सा होता है किसी चीज का, फ्रेगमेंट्स में तोड़ दिया, छोटे छोटे हिस्से में तोड़ दिया, तो फ्रेगमेंटेशन भी नहीं होता है। सही जवाब होगा सेक्शन। ठीक है। So days after Prime Minister Narendra Modi inaugurated the Ghaziabad priority section of the Delhi Meerut rail, uh, rapid rail transit system, उन्होंने उस सेक्शन को इनॉग्रेट किया है जो दिल्ली से मेरठ तक मेट्रो रेल चलने वाली है, रैपिड रेल चलने वाली है, मेट्रो तरीके की एक ट्रेन है, उसके एक हिस्से को उन्होंने इनॉग्रेट किया है। तो सेक्शन है वो, ठीक है, ना कि पीस या फ्रेगमेंट। ठीक है, उस सेक्शन को उन्होंने इनॉग्रेट किया है। The dash of high rise societies, the tenants of high rise societies, the landlords of the high rise societies, the people of high rise societies या the residents of high rise societies. अब थोड़ा सा कॉमन सेंस हम यहां पर यूज करेंगे और ये देखेंगे कि टेनेंट क्या होते हैं। टेनेंट मतलब होता है किराएदार। लैंडलॉर्ड क्या होते हैं? लैंडलॉर्ड मतलब होता है आपका, लैंडलॉर्ड मतलब होता है आपका मकान मालिक। तो भैया अगर किराएदार खुश होंगे तो मकान मालिक भी खुश होगा, और मकान मालिक खुश होगा तो किराएदार भी खुश होगा। मतलब रैपिड रेल से ऐसा क्या होगा कि भैया रैपिड रेल, रैपिड रेल सिर्फ मकान मालिक को फायदा देगी लेकिन किराएदार को फायदा नहीं देगी, ऐसा तो कुछ सिस्टम हो नहीं सकता है। ठीक है भैया, अगर फायदा देगी तो सबको ही देगी, चाहे फिर वो किराएदार हो और चाहे फिर वो लैंडलॉर्ड हो। तो ये इसका कोई सेंस ही नहीं है यहाँ पर कि लैंडलॉर्ड और टेनेंट की बात हो, तो ये दोनों तो ऑप्शन ही नहीं है। फिर people of high rise societies, high rise societies में रहने वाले रहवासियों को फायदा है ना, रहने वाले रहवासी कौन है? रेजिडेंट। तो पीपल नहीं होगा, the residents of high rise societies is correct. ठीक है, तो residents of high rise societies in National Capital Region called for direct what to the public transport service point, direct connectivity, direct connected, direct connected, direct connecting. क्या होगा? उन्होंने इसको क्या बताया? इन्होंने बताया डायरेक्ट कनेक्टिविटी मिल गई है उन्हें एक, ठीक है, कनेक्ट नहीं होगा, डायरेक्ट कनेक्टेड नहीं होगा, डायरेक्ट कनेक्टिंग नहीं होगा, it will be simply direct connectivity. So days after Prime Minister Narendra Modi inaugurated the Ghaziabad priority section of the Delhi Meerut Rapid Rail Transit System, the residents of high-rise societies in the National Capital Region called for direct connectivity to the public transport service points. उन्होंने उसे डायरेक्ट कनेक्टिविटी बताया, डायरेक्ट कनेक्ट नहीं, डायरेक्ट कनेक्टिंग नहीं, डायरेक्ट कनेक्टेड नहीं, कनेक्टिविटी इज सिंपल वर्ड, आसान सा वो शब्द है।
फोर थ्री फोर्टीन यानी कि फोर्थ ब्लैंक में कहता है द रेजिडेंट। अब देखो यहाँ पर आगे इन्होंने इस्तेमाल भी किया है, इसीलिए मैं हमेशा ये कहता हूं कि आप पैराग्राफ पूरा एक बार पढ़ लो तो आपके लिए करना आसान हो जाता है। यहां पर वो कह रहा है द रेजिडेंट्स इन डैश, तो इसका मतलब वहां पे क्या आना चाहिए था, रेजिडेंट्स आना चाहिए था, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है किसी को, ठीक है, clear. The residents in dash areas of Noida and Ghaziabad said that said they would be forced to continue. तो the dash areas, the residents in very areas, in many areas, in much areas, areas plural है तो मच का कोई सेंस नहीं है, इन लॉट एरियाज, लॉट का भी कोई सेंस नहीं है, इन वेरी एरियाज नहीं होगा, सिंपली हो जाएगा इन मैनी एरियाज। बहुत सारे एरियाज के नोएडा और गाजियाबाद के लोगों ने कहा they would be forced to continue dash on private vehicles without proper connectivity to the RRTS and dash public transport modes. तो उन्हें अभी भी उन्होंने कहा कि the residents in many areas of Noida and Ghaziabad said they would be forced to continue on private vehicles. मतलब वो ये कह रहे हैं कि जब तक कि प्रॉपर कनेक्टिविटी नहीं मिलेगी आरआरटीएस तक के लिए और पब्लिक ट्रांसपोर्ट मोड्स के लिए, तब तक हमें अपने व्हीकल्स को यूज करना ही पड़ेगा। तो they will be they will be they would be forced to continue depending on, depends on, they would be forced to continue depends on, continue depends का कोई मतलब नहीं है, continue depend on, dependent on, depended on भी नहीं होगा, सिंपली हो जाएगा they would continue to depending on, continue depending. ठीक है, ये सिंपल है, चारों ही शब्द सेम है, बस आपको correct form of verb use करनी है। So the residents in many areas of Noida and Ghaziabad said they would be forced to continue depending on private vehicles without proper connectivity to the RRTS and dash public transport modes. And <coughs> modes कह रहा है बहुत सारे पब्लिक ट्रांसपोर्ट मोड्स। अदर मतलब होता है आपका रेस्ट, ठीक है, या फिर सेकंड ऑफ द टू, ठीक है, और other as a pronoun use होता है। अनदर का मतलब होता है एडिशनल। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने एक कप कॉफी पी ली, ठीक है, और मैं एक कप कॉफी और मांगना चाहता हूं, तो मैं कहूंगा can I have an another cup, can I have another cup of coffee, मैं एक कप कॉफी और ले सकता हूं, एडिशनल। ठीक है, मान लीजिए आपने एक आइडिया दिया, do have another idea, क्या तुम्हारे पास एक और आइडिया है, एडिशनल है। लेकिन अदर की बात हम कब करते हैं, what do you have in your other hand, other मतलब दूसरे वाले हाथ में तुम्हारे क्या है, ठीक है। Other students have not come, मतलब बाकी के बच्चे नहीं आए हैं, तो रेस्ट मतलब बाकी के।
Extra transport, public transport mode, further, further मतलब होता है फर्दर नोटिस विल कम, मतलब आगे की नोटिस आएगी, एक तरीके से एडिशनल के ही सेंस में आ जाता है। तो यहाँ पर आ जाएगा अदर ट्रांसपोर्ट मोड्स, ठीक है, बाकी के रेस्ट के सेंस में आएगा। तो the residents in many areas of Noida and Ghaziabad said, उन्होंने कहा they would be forced to continue depending on private vehicles, उन्हें अभी भी प्राइवेट व्हीकल्स पे डिपेंड करना पड़ेगा जब तक कि प्रॉपर कनेक्टिविटी नहीं होगी to the RRTS and other public transport modes, बाकी पब्लिक ट्रांसपोर्ट मोड्स की अच्छी कनेक्टिविटी नहीं होगी। The RRTS is a great development. We want dash connectivity to key points like metro stations, railway stations, Delhi and the RRTS. Dash any proper public transport, many residents are forced to opt dash a personal car. The president of the New Era Flat Owners Welfare Association, Abhishek Kumar, said. The 17-kilometer priority section of the Delhi Ghaziabad Meerut RRTS corridors were inaugurated by PM Modi on October 7 and started commercial operations on the next day. तो बेसिकली वो ये कहना चाह रहे हैं कि भैया आरआरटीएस बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम चाहते हैं कि जैसे मेट्रो स्टेशंस तक, रेलवे स्टेशंस तक, दिल्ली तक आरआरटीएस हैं, बाकी इनकी जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट की कनेक्टिविटी है वो अच्छी हो, कि भाई हम मेट्रो स्टेशन जाएंगे कैसे, वो कनेक्टिविटी एटलीस्ट अच्छी हो। तो वही कह रहा है कि we want dash connectivity, successive connectivity, direct connectivity, upright connectivity या कॉन्जिक्यूटिव कनेक्टिविटी। सक्सेसिव क्या होता है, जैसे सक्सेसिव नंबर्स होते हैं, सक्सेसिव मतलब एक के बाद एक, जो सक्सेसिव उसके बाद में होता है। मोदी जी का सक्सेसर कौन होगा, सक्सेसर मतलब मोदी जी के बाद में कौन आएगा, that is called successive. Consecutive भी उसी सेंस में है, कॉन्जिक्यूटिव नंबर जैसे वन टू थ्री ये सब क्या है, कंसेक्यूटिव नंबर्स हैं, एक के बाद एक। डायरेक्ट कनेक्ट अपराइट होता है, अपराइट का यहां पर कोई सेंस नहीं है, अपराइट मतलब बिल्कुल सही, अपराइट। तो वो क्या चाहते हैं, आप किसी भी जगह की कनेक्टिविटी चाहोगे तो कैसी कनेक्टिविटी चाहोगे, डायरेक्ट कनेक्टिविटी चाहोगे। तो वो क्या चाहते हैं, डायरेक्ट कनेक्टिविटी चाहते हैं। We want direct connectivity to key points, कि उन की पॉइंट्स, जैसे अगर आपको आपकी सोसाइटी यहाँ पर है और मेट्रो स्टेशन यहाँ पर है, तो आपकी सोसाइटी से मेट्रो स्टेशन तक एक डायरेक्ट कनेक्टिविटी हो जिसके थ्रू आप मेट्रो स्टेशन जा सको, तो आपको फिर अपना व्हीकल नहीं ले जाना पड़ेगा, ठीक है। तो डायरेक्ट कनेक्टिविटी होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद कहते हैं RRTS dash any proper public transport many residents are forced to opt. कह रहा है कि any in spite of any proper public transport, with proper public transport, without, despite. तो डेस्पाइट का मतलब हो जाता है आपका के बावजूद, कि despite my clear instructions nobody came in class. मेरे मेरे साफ एकदम क्लियर इंस्ट्रक्शंस के बावजूद कोई भी क्लास में नहीं आया। मेरे Despite my clear instructions nobody came in class. In spite of, in spite, in spite of my clear instructions nobody came in class. मेरे क्लियर इंस्ट्रक्शन के बाद भी कोई नहीं आया, दोनों का अर्थ सेम है, ठीक है। अब कह रहा है with any proper public transport many residents are forced to opt. भाई पब्लिक ट्रांसपोर्ट है अगर तो फिर आपको फोर्स क्यों हो रहे हो आपको पर्सनल कार पे? पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है, यही तो वो बता रहा है बेसिकली। तो आंसर आएगा without. Without any proper public transport many residents are forced to opt dash a personal car, ठीक है। विदाउट, विदाउट यहां पर इस्तेमाल होगा, विदाउट एनी के बिना, के बिना any public proper, any proper public transport के बिना मेनी रेजिडेंट्स को फोर्स है, they are forced to obtain और to opt dash a personal car. अब ऑप्ट के साथ में क्या आता है? Opt to, opt on, opt off या ऑप्ट फॉर। तो इट्स वेरी सिंपल, ऑप्ट के साथ में आप यूज करते हो ऑप्ट फॉर, ठीक है। ऑप्ट के साथ में जो करेक्ट प्रीपोजिशन आती है वो आती है फॉर। तो they have to opt for a personal car. The president of New Era Flat Owners Welfare Association Abhishek Kumar professed, replied, said या अज्यूम्ड। क्या होगा? मैंने पहले ही आपको बता दिया था क्या आएगा, सेड। उन्होंने ये कहा, अज्यूम नहीं किया उन्होंने, रिप्लाई भी नहीं किया, कुछ पूछा नहीं उसने, प्रोफेस्ड नहीं होगा, सिंपली सेड, उन्होंने कहा, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर है। ये वाला इजी था सिंपली थोड़ा, क्योंकि न्यूज आर्टिकल था, आप यहाँ पे आइडिया लगा सकते थे और ऑप्शंस भी आसान थे। यहाँ पे सेड ही आएगा, ऑप्ट के साथ में फॉर ही आता है, विदाउट एनी ऊपर ही बता चुका है कि डायरेक्ट पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है तो विदाउट एनी पब्लिक ट्रांसपोर्ट ही आ जाएगा। हमें कैसी कनेक्टिविटी चाहिए, डायरेक्ट कनेक्टिविटी चाहिए, ऊपर ही यहाँ पर इन्होंने बोला है देख opt for a direct connectivity, यहाँ पर इन्होंने बोला ही था, यहाँ पर लिखा ही हुआ है, तो सेम वर्ड यहाँ चाहिए, ये वाला यहाँ चाहिए, तो सेम ही शब्द थे यहाँ पर दो, ठीक है। अगर आप अच्छे से पढ़ के करोगे तो इस तरीके की पैराग्राफ्स को करने में कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा जो क्लोज टेस्ट है वो ये है, The Statue of Unity, a towering tribute to India's Iron Man, Sardar Vallabhbhai Patel, dash on the banks of majestic Sardar Sarovar Dam in Gujarat's Kevadia. ठीक है, फाउंड, फाउंड होता है आपका जो जैसे it was founded by Ram, जैसे रामेश्वर uh, जो टेम्पल है या रामेश्वर का जो शिवलिंग है, that was founded by, founded का मतलब होता है हु फाउंडेड that, ये संस्था किसने फाउंड करी, जिसका फाउंडेशन स्टोन रखा, जिन्होंने स्थापित करी, ठीक है। तो फाउंड तो उस सेंस में होता है, ठीक है। सिचुएटेड वहां पर स्थित है, अपीयर्ड वहां पर अपीयर हुई, स्टैब्लिश्ड मतलब बनाई गई। तो ये मूर्ति वहां फाउंड नहीं करी गई, ये वहां बनाई गई है, तो it was not founded, it was it was not founded at least, ठीक है। स्टैब्लिश्ड, आप किसी चीज को स्टैब्लिश करते हो, यहां आप किसी के एस्टैब्लिशमेंट की, आगे कहता है has a remarkable surge in annual footfall in less than five years, ऐसा ऐसा, तो आप यहां पर फैक्ट बता रहे हो कि ये जो जो मूर्ति है, जो स्टैचू है, वो वहां पर स्थित है, it is situated. You are not talking about its establishment, its appearance, its its foundation, you are talking about it's situated there.
तो सिंपली आप यहाँ बताना चाह रहे हो कि जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है, a towering tribute to India's iron man Sardar Vallabh Bhai Patel, situated on the banks of majestic Sardar Sarovar dam in Gujarat Kevadia. ठीक है, तो आप ये बताना चाह रहे हो कि ये वहाँ पर सिचुएटेड है, ये वहाँ पर स्थित है, ठीक है, सिचुएटेड है, correct. Situated has dash a remarkable surge, यानी कि सर्ज मतलब उछाल आना किसी भी चीज, जैसे कीमतों में उछाल आना, so there is price surge, prices में उछाल आता है तो आप कहते हो देयर इज प्राइस सर्ज। तो सर्ज मतलब होता है उछाल आना, किसी भी चीज की कीमतों में उछाल आने के लिए आता है सर्ज। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हुआ है, कीमतों में उछाल आया, सर्ज हुआ। ठीक, विटनेस, विटनेस्ड, विटनेसेस या विटनेसिंग, चारों ही ऑप्शन सेम है। विटनेसेस कब होगा? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में सब्जेक्ट सिंगुलर होगा। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में जब सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो विटनेस हो जाएगा। कंटिन्यूअस टेंस होगा तो विटनेसिंग हो जाएगा, विटनेस्ड हो जाएगा वर्ब की थर्ड फॉर्म। कह रहा है हैज, हैज के साथ बच्चों क्या आता है? हैज के साथ में आता है वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो सिंपली क्या हो जाएगा? विटनेस्ड। ठीक है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। ठीक है, has witnessed a remarkable surge in its annual footfall in less than 5 years dash its inauguration. This colossal monument has welcomed nearly 16 crore dash. तो अब डैश यहां तक हो गया, तो और blank number 3, in less than 5 years dash its inauguration, इसके इनॉग्रेशन से in less than 5 years कह रहा है कि हमने देखा है in less than 5 years, 5 साल से कम के समय में, सिंस इट्स इनॉग्रेशन, इसके इनॉग्रेशन से, तो सिंपली क्या हो जाएगा? Since its inauguration. On its inauguration नहीं होगा, बिफोर नहीं होगा, व्हेन नहीं, सिंपली सिंस की इसके इनॉग्रेशन से, तो सिंस माय चाइल्डहुड, ठीक है, in less than 5 years since its inauguration. This colossal मतलब बहुत huge, monument has welcomed nearly 16 crore. अब उन्होंने क्या बुलाए होंगे बताओ? 16 करोड़ कौन आए होंगे? टूरिस्ट्स आए होंगे, इनवाइटीज नहीं आए होंगे, कॉलर्स नहीं आएँगे, ठीक है, गेस्ट्स आ सकते हैं, विजिटर्स आ सकते हैं। अब गेस्ट कहाँ आते हैं? गेस्ट आते हैं तुम्हारे घर में या किसी उसमें, यहाँ पे कोई बुला नहीं, अतिथि नहीं है, विजिटर है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? विजिटर्स। ठीक, 16 करोड़ टूरिस्ट कह सकते हैं, विजिटर्स कह सकते हैं, विजिटर्स आए। In the first 2 months after the monument's inauguration in 2028, the world's dash statue, ये तो थोड़ा सा गड़बड़ लिख गया कुछ यहाँ पर, आई थिंक ये 2028 तो नहीं होना चाहिए ये, ठीक है, ये डेट गड़बड़ है, खैर इसको छोड़ते हैं, वी आर नॉट, हम जीएस नहीं पढ़ रहे हैं। In the first 2 months after the monument's inauguration in dash 2020 होगा आई थिंक ये, ठीक है।
2019 में तो आ गया तो पता नहीं, खैर कुछ छोड़ते हैं, उस बहस पे नहीं जाते हम, ग्रामर पे <laughs> इंग्लिश पे ध्यान देते हैं। In the first two months after the monument's inauguration the world's dash statue witnessed. The world's world's कैसी स्टैचू है? दुनिया की सबसे बड़ी, मोस्ट टॉलेस्ट, डबल सुपरलेटिव नहीं होता कभी भी, टॉल नहीं है, टॉलर नहीं है, टॉलेस्ट है, तो दुनिया की सबसे बड़ी स्टैचू, वर्ल्ड्स टॉलेस्ट स्टैचू, ठीक है, विटनेस्ड, अच्छा आगे है ही नहीं, इतनी है, टॉलेस्ट हो जाएगा, witnessed a whopping number of 453,020 visitors followed by 2.7 crore visitors in 2019। अच्छा 2018 है ये, ठीक है। Even in 2020, the year tourism sector was battered by a once in a century pandemic and subsequent movement restrictions. Nearly 1.3 crore tourists flocked to the Statue of Unity while the country was still recovering from COVID-19 pandemic. The Statue of Unity saw a footfall of over 3.4 crores. बात समझ आ गई? सिंपल था, दुनिया की सबसे बड़ी है तो टॉलेस्ट आ जाएगा, यहाँ विटनेस्ड हो जाएगा क्योंकि वो अब थर्ड लगनी थी, in less than 5 years since its inauguration हो जाएगा, और यहाँ पर सिचुएटेड है क्योंकि वो आप यहाँ पे फैक्ट बता रहे हो कि ये जो मूर्ति है, स्टैचू है, वो कहाँ पर स्थित है, तो इसमें कुछ ऐसा सच था नहीं। क्लियर है यहाँ तक बात समझ में आ गई क्या होगा और क्यों होगा? ठीक है, चलिए अब हम आते हैं फिल इन द ब्लैंक्स पे। अभी तक हम देख रहे थे cloze test, now we are going to talk about fill in the blanks. ठीक है, समझ में आ गया। देखो ये तीन इनके क्लोज टेस्ट आए थे बेसिकली, जिसमें से एक थोड़ा सा अच्छा था, बाकी दो तो बहुत सिंपल थे जिसमें कुछ खास दिक्कत नहीं थी। अगर आप तीन काम अच्छे से करोगे तो क्लोज टेस्ट में दिक्कत नहीं आएगी। तीन काम कौन कौन से अच्छे से करने, एक तो आपको देखो प्रैक्टिस करनी है सॉल्व करने की, नंबर वन। नंबर टू आपको रीडिंग करनी है, और नंबर थ्री आपको वोकेबलरी स्ट्रॉन्ग करनी है। तीनों ही काम आपको आवश्यक हैं। अगर आप तीनों में से किसी भी एक काम को अच्छे से नहीं करोगे तो आपको क्लोज टेस्ट को सॉल्व करने में बहुत दिक्कत आएगी। तो इसलिए ये जरूरी है कि आप इस बात को अच्छे से समझें कि आपको अच्छे से पढ़ाई करनी है, अच्छे से जितनी भी चीजें बताई जा रही हैं उन्हें कवर करनी है। ठीक है, रीड करना है, जितना ज्यादा हो सके उतना रीडिंग करिए, जितना ज्यादा हो सके उतना वोकेबलरी अच्छे से पढ़िए, और जितना ज्यादा हो सके उतना अच्छे से प्रैक्टिस करिए। ठीक है, चलो क्वेश्चन कहता है Gautam dash all the documents by the time his senior advocate reached the court. ठीक है, आपने यहां पर लिखा हुआ है बाय द टाइम, ठीक, और यहां पर आपने रीच्ड लिखा हुआ है। क्या मुझे बताइए, his senior advocate reached the court, इस वाक्य का टेंस कौन सा है? His senior advocate reached the court, इस वाक्य का टेंस यहां पर ये आप देख पा रहे हो, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगी हुई है, कोई हेल्पिंग वर्ब है नहीं। इससे तात्पर्य यह लगता है कि सेंटेंस है पास्ट इंडेफिनिट में। यदि यह वाक्य पास्ट इंडेफिनिट में है तो आपको पता है दो पास्ट की यदि बातें हैं।
किससे एक्सप्रेस होती हैं? जो घटना पहले होती है उसे हम एक्सप्रेस करते हैं पास्ट परफेक्ट से, और जो घटना बाद में होती है उसे हम एक्सप्रेस करते हैं पास्ट इनडेफिनिट से। करेक्ट? तो विल बी एग्जामिनिंग नहीं होगा, इज एग्जामिनिंग नहीं होगा, एग्जामिन्स नहीं होगा, आंसर हो जाएगा हैड एग्जामिन्ड जो है वो हमारा सही है। क्लियर है? हैड एग्जामिन्ड जो है हमारा सही है। Is it clear to everybody? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। She was so busy dash writing that when the maid came dash she didn't hear her. ठीक है, तो अब आपको यहां पर फिल करना है करेक्ट प्रीपोजिशन को। क्या होगा करेक्ट प्रीपोजिशन? वो सिंपली ये कह रहा है कि वो लिखने में she was so busy dash writing that the maid came, when the maid came that she didn't hear her, hear her. ठीक है, busy with writing that when the maid came by she didn't hear. She was busy at writing, she was busy in writing that when the maid came in she didn't hear her, she was busy to writing. क्या सही प्रीपोजिशन होगा आपको भरना है। देखो जब भी प्रीपोजिशन इस तरीके से क्वेश्चन आए तो आपके लिए आसान ये हो जाता है कि आप ये देख पाओ कि दो प्रीपोजिशन हमें भरनी है, दोनों ही जो सही बैठेगी वही आंसर है। तो बिजी विद राइटिंग अगर हम कर देते हैं, देखो बिजी विद होता है I am busy with him, busy with होता है किसी व्यक्ति के साथ, ठीक है, और किसी काम में बिजी हो तो आप बिजी इन लगा, तो विद नहीं आएगा, सिंपली हो जाएगा busy in. She was so busy in writing that when the maid came in she didn't hear her, यानी कि वो लिखने में इतना व्यस्त थी कि जब मेड अंदर आई तो हम वो जाने। ठीक, number 28, the small coffee shop at the end of the road is mine, my, their और आर। देखो ये जितने भी हैं इन्हें हम क्या कहते हैं बच्चों, ये क्या हो जाते हैं? एक तो ध्यान रखना है ये पॉजेसिव एडजेक्टिव होते हैं। अगर आप लोग इन्हें पॉजेसिव प्रोनाउंस बोलते हैं तो वो गलत बोलते हैं। दीज आर पॉजेसिव एडजेक्टिव्स। और एडजेक्टिव की खास बात यह है कि ये अपने बाद में नाउन लेते हैं, ठीक, तो इसके बाद में कोई नाउन तो है नहीं, यानी कि ये तीनों ही नहीं हो सकते हैं। आंसर हमारा क्या हो सकता है? माइन। तो the small coffee shop at the end of the road is mine, मेरी है। ठीक, next, hurry up, there is there is still dash work left to do. There is still lot of work, a lot of work होता तो हम लॉट लगा सकते थे, वो हो नहीं सकता। There is whole work left to do, whole नहीं होता है। मैनी और वर्क, मैनी आता है काउंटेबल के साथ में और वर्क कैसा है? अनकाउंटेबल।
ठीक है, तो अनकाउंटेबल के साथ क्या आता है? मच। तो hurry up, there still much work left to do. Each one of the participants in the annual function dash an applause. Subject हमारा है each one, that is singular. ठीक, ऑफ के बाद वाला हमारा सब्जेक्ट नहीं है, इन के बाद वाला ऑब्जेक्ट होता है। ठीक, इन मतलब प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट होता है। तो हैव डिजर्व्ड सिंगुलर है तो हैव नहीं आएगा, इज डिजर्विंग और डिजर्व, देखो डिजर्व नहीं होगा क्योंकि डिजर्व क्या होता है? प्लूरल, सॉरी डिजर्व क्या होता है? प्लूरल। तो सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर तो डिजर्व नहीं आ सकता। अब आता है इज डिजर्विंग, इज डिजर्विंग नहीं होगा क्योंकि डिजर्व आपका आ, जो है डिजर्व सही है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में यूज होगा, इसे आप प्रोग्रेसिव टेंस में इस्तेमाल नहीं करते, यानी कंटिन्यूअस टेंस में इस्तेमाल नहीं करते। It is an stative verb. Stative verbs को हम प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही एक्सप्रेस करते हैं, तो यहाँ डिजर्व्स सही है। Each one of the participants in the annual function deserves an applause. ठीक, सिंगुलर होगा, ये और ये नहीं होंगे क्योंकि प्लूरल चाहिए, और ये स्टेटिव वर्ब है तो आपका डिजर्विंग भी नहीं होगा। ठीक, the air quality is so bad dash it becomes difficult to breathe. अभी देखो पीछे एक क्वेश्चन हमने देखा था, यहां पर अभी देखा था ये वाला, देखो यहां पर क्या लिखा था सो, और फिर यहां क्या लिखा था दैट, यानी कि सो के साथ में क्या आता है बच्चों? दैट आता है। ठीक, पेपर में ही जवाब है आपके। एयर क्वालिटी सो के बाद क्या आ जाएगा? सिंपल, व्हेन, सिंस और एज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सो के बाद आता है that. So bad adjective chapter में पढ़ाया भी है मैंने। I trust him completely. His conduct is dash suspicion. His conduct is dash suspicion. His conduct is suspicious होता तो कोई प्रपोजिशन की जरूरत नहीं थी, लेकिन over suspicion, under suspicion, below suspicion और अबव सस्पिशन नहीं होता है, इसमें सिंपली होता है अबव सस्पिशन। ठीक है, कह रहा है अबव क्यों, अंडर सस्पिशन क्यों नहीं? क्योंकि उसे ट्रस्ट कर रहा है, वो कह रहा है कि आई ट्रस्ट हिम कंप्लीटली, मैं उसे पूरी तरीके से ट्रस्ट करता हूं, इसलिए उसका जो कंडक्ट है वो अबव सस्पिशन है, उस पर कोई शक करने की वजह ही नहीं है। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट कहता है he gazed around the room dash lay hidden a treasure chest. बताइए इसका जवाब। The next question is, uh, he gazed around the room dash lay hidden a treasure chest. It's a very good question. Option में आपके वेयर इन दिया है, वेयर ऑफ दिया है, वेयर एज दिया है, वेयर बाय दिया है। अब चारों ही यहाँ पर वेयर से हैं और इनका अलग अलग तरीके से यूज होता है। देखो वेयर एज कैसे यूज करते हैं कि I am a teacher whereas my brother is a lawyer. तो वेयर एज कॉन्ट्रडिक्टरी बात को एक्सप्रेस करने के लिए हम कह सकते हैं। ठीक, यहां लिखा है वेयर, वेयर बाय, वेयर बाय का मतलब हो जाता है बाय विच। वेयर बाय का प्रयोग आप बाय विच के सेंस में करते हो, बाय विच के सेंस में, बिकॉज ऑफ विच या बाय विच का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, तो for example they have introduced, they have introduced a new course dash all students must go. ठीक, तो यहां पर आप यूज कर सकते हैं वेयर बाय का, whereby all students must go, मतलब by which all students must go through, मतलब एक हम उन्होंने एक नया सिस्टम, एक कोर्स इंट्रोड्यूस किया है जिसके थ्रू सबको जाना चाहिए। तो यहां पर आप वेयर बाय का प्रयोग कर सकते हैं। वेयर ऑफ का मतलब हो जाता है ऑफ विच। ठीक है, वेयर ऑफ का प्रयोग आप करते हैं ऑफ विच के सेंस में। वेयर ऑफ मतलब आप ऑफ विच के सेंस में आप वेयर ऑफ का प्रयोग करते हैं। ठीक है, सो वेयर ऑफ आप यूज कर सकते हैं ऑफ विच के सेंस में। ठीक है, ऑफ विच या ऑफ व्हाट, जैसे I know what I speak, मुझे पता है मैं क्या बोल रहा हूं। ठीक, अब यहां पर व्हाट की जगह पे आप यूज कर सकते हैं whereof, I know whereof I speak, मतलब मुझे पता है मैं क्या बोल रहा हूं। ठीक, यहां पे आएगा वेयर इन, मतलब मेरा, he gazed around the room wherein lay hidden a treasure chest. उसने रूम के गेज किया, मतलब देखा चारों तरफ जहां पे जो चेस्ट यानी कि एक तहखाना रखा हुआ था। Next, if I go to Bangalore I dash with my nephew. अगर मैं बैंगलोर जाता हूं, if I go to Bangalore, ये किस टेंस में है? ये है आपका सिंपल प्रेजेंट या फिर प्रेजेंट इंडेफिनिट। अब अगर आपने कंडीशनल सेंटेंसेस पढ़े हैं तो आपको पता है कि कंडीशनल सेंटेंस में इफ वाला वाक्य यदि सिंपल प्रेजेंट या प्रेजेंट इंडेफिनिट में होता है तो वो उसका अगला वाला वाक्य फ्यूचर में हो सकता है। ठीक है, आई स्टे विद माई नहीं होगा, हैव स्टे या स्टेड नहीं, सिंपली हो जाएगा I will stay with my nephew. ठीक है, तो अच्छा क्वेश्चंस थे सारे, चाहे क्लोज टेस्ट हो, फिल इन द ब्लैंक्स थे, काफी बढ़िया कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन थे सारे के सारे, कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन हैं। जितने भी रिसेंट एग्जाम्स के पेपर्स में देख रहा हूँ या हम आपको करवा रहे हैं, तो हम ये देख रहे हैं कि सारे क्वेश्चन जो हैं काफी कंसेप्ट बेस्ड आ रहे हैं। ठीक है, अच्छे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अगर आप लोगों की तैयारी अच्छे से नहीं, अगर आपने ग्रामर अच्छे से नहीं कवर किया तो इन क्वेश्चंस में आपको समस्या हो सकती है। ठीक है, तो इस सेशन में हमने बात करी फिल इन द ब्लैंक्स की और सारे के सारे क्लोज टेस्ट के क्वेश्चंस की SSC cpo में जितने पूछे गए थे। ठीक है, तो अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हमारी प्लेलिस्ट है बायोलॉजी की, आपके, आपके यहाँ पर Job Descriptions की हैं, ग्रामर का क्रैश कोर्स है, मैथ्स का क्रैश कोर्स है, मंथली करंट अफेयर्स है, करंट अफेयर्स की ये मैगजीन भी है, वर्ड पावर मेड इजी की पूरी प्लेलिस्ट है, कंप्यूटर की पूरी प्लेलिस्ट है और कंप्यूटर की पूरी मैगजीन है। आप इसको पढ़ के तैयारी कर सकते हैं। RBE Revolution By Education का टेलीग्राम चैनल लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, वो ज्वाइन कर सकते हैं। RBE learning dot com पे जाके आप प्रीवियस ईयर के मॉक टेस्ट फ्री में प्रैक्टिस कर सकते हैं और पेड मॉक्स भी आप दे सकते हैं। इसके अलावा हमारे बैचेस हैं जिन्हें भी आप परचेज कर सकते हैं। ठीक है, तो अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day ahead. Thank you so much, bye bye.